दोस्तों, आपका स्वागत है चैनल पे। आज मैं आपको Driving licence का स्टेटस कैसे देखते हो बताने वाला हूँ। तो चलिए अभी सबसे पहले गूगल ओपन करते हैं और यहाँ पे आपको टाइप कर देना है सारथी ट्रैक एप्लीकेशन। तो उसके बाद आपको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद आपको गूगल की कुछ लिंक मिलेगी। यहाँ पे आपको दो नंबर के लिंक पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो उसके बाद आप सारथी के वेबसाइट पे चले जाओगे, ठीक है। तो ये जो है आरटीओ का वेबसाइट है। तो यहाँ पे थोड़ा सा नीचे जाने के बाद आपको एप्लीकेशन डिटेल का एक बॉक्स दिखेगा। तो इस बॉक्स में आपको एप्लीकेशन नंबर डालना है जो आपको एसएमएस और आपके मैसेज में मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी सर्च करने के बाद आपको इस तरह का इन्फॉर्मेशन दिखता है। तो यहाँ पे दो नंबर का जो कॉलम है इसमें टेस्ट रिजल्ट, तो यहाँ पे अगर पास लिख के आया है तो आप टेस्ट में पास हो चुके हो। अगर आप फेल हो चुके हो तो यहाँ पे जो आखिरी कॉलम है फेल रीज़न, तो इसमें आपको लिखा हुआ आता है आप किस कारण से फेल हो चुके हो, ठीक है। तो फिर से हम थोड़ा सा नीचे जाते हो तो देखिए यहाँ पे इन सारे स्टेज से एप्लीकेशन चला जाता है। तो यहाँ पे आपको एक्शन में दिख सकता है आपने पेमेंट किया है, डॉक्यूमेंट अपलोड किया है, आपका ड्राइविंग टेस्ट हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको आखिरी स्टेज देखना है। यहाँ पे आप देख सकते हो Driving licence प्रिंट। तो ये जो पिंक कलर का रो दिख रहा है, यहाँ पे आप डेट देख सकते हो तीन नौ दो हज़ार बाईस। तो तीन तारीख का आपका एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो चुका है, ठीक है। तो इस इसके बाद आपको 10 दिन बाद Driving licence कुरियर से मिल जाएगा। तो इस तरह से आप इस टेबल में देख सकते हो आपका एप्लीकेशन कैसे प्रोसेस हो रहा है और इसके बाद आप जान सकते हो कितने दिन बाद आपको लाइसेंस मिलेगा। तो उसके बाद आपको इस तरह का मैसेज आ जाएगा, your application driving licence is approve, ठीक है। तो इसके बाद आपको 10 दिन बाद कुरियर से आपका लाइसेंस घर पे मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपको कुछ क्वेश्चन होगा तो कमेंट में लिख दीजिए। Thank you.